दोस्तो नमस्कार महिमानशु शर्मा और आप देख रहे हैं एश्ट्रोवित शर्मा जी इसके पुर्व के दो कारिक्रम में हम मेश लगन और वरिश लगन के विशाय में बात किये हैं आज हम मिथुन लगन वालों के विशाय में बात करेंगे मिथुन लगन के लोग होते कैसे हैं इनका स्वभाव कैसा होता है या दिखते कैसे हैं कौन से ग्र है जो इनके लिए योग कारक है, कौन से ग्र है जो इनके लिए अकारक है, ठीक है, देखिए, मिथून लग्न, के स्वामी होते हैं बुद्ध देव, इस लग्न को समझने के पहले हमें बुद्ध देव को समझना होगा, बुद्ध देव आखिर है कौन, अत्री र तारा का अपहरण करके ले आये जिससे देवा सुर संग्राम हो गया बाद में ब्रह्मा जी को बीच बचाव करना पड़ा और फिर ब्रह्मा जी बीच बचाव करके मा तारा को व्रिहश्पती देव को वापस करवाए जब मा तारा व्रिहश्पती देव के साथ वापस गई त व्रियाश्पति देव को समझ में आया कि मा तारा तो गर्ब से हैं तो व्रियाश्पति देव उन्हें गर्ब इस्त्राव करने का निर्देश दिये जब मा तारा गर्ब इस्त्राव की तो उस सुनहले अंडे से बहुत ही सुन्दर सा बच्चा पैदा हुआ अब सुन्दर्ता को देखके चंद्र और गुरु दोनों के दोनों आपस में निर्णय नहीं कर पा रहे थी कि यह चंद्र देव का बच्चा है कि गुरु देव का बच्चा है व्रियश्पति देव का बच्चा है मा तारा से पुछा गया लेकिन वो लज्जावस कुछ भी नहीं बोल पाई बालक बहुत चतुर था वो अपने मा को वास्विक्ता बताने के लिए मजबूर किया और उसी समय महाँ पर ब्रह्मा देव भी उपस्तित थे उतने छोटे बालक के तरक को देखते हुए ब्रह्मा जी उन्हें बुद्ध का नाम दिये उस बालक को बुद्ध का नाम दिया गया और उसी समय ब्रह्मा जी उन्हें बुद्धी दाता का आशिरवाद दिये चुकि जंद्रदेव का रंग सफेद है गुरू का रंग पिला और मा तारा का रंग लाल इन तीनों के सम्रिष्टरण के कारण ही बुद्ध देव का रंग हरा है ठीक है कैसा हरा दूबी दुर्वा जो गणेश जी में चड़ता है उसके जैसा हरा रंग है चलिए अब हम बात करते हैं आखेर मिथुन लगने के लोग होते कैसे हैं देखिए जो बुद्ध देव हैं उन्हें राज कुमार की संग्या दी गई है टीनेजर्स वाला भाव समझने की कोशिस कीजिए छड़े रुष्टा छड़े तुष्टा पल में तोला पल में मासा अचानक बहुत खुश हो जाना अचानक बहुत दुखी हो जाना पहली विशेष्टा चुकि बुद्ध देव बुद्धी के कारक हैं तो वाद विवाद करने की छमता किसी चीज को समझने की शमता इन्हें God gifted होती है विरासत में मिली होई होती है teenagers कैसे होते हैं मानसिक्ता बहुत ज़्यादा चंचल होता है यह एक खुबी होती है चूकि बुद्ध देव का लगना है इसलिए पढ़ने लिखने के बहुत ज़्यादा शौकिन होते है ठीक है अच्छा teenagers के साथ एक और बहुत बड़ी चीज इसको अच्छे परिपेक्च में ले सकते हैं और गंदे परिपेक्च में भी यदि उनकी संगती अच्छी होगी तो वह सही डिरेक्षन में आगे बढ़ते हैं उनकी महत्वा कांच्छाएं बहुत बड़ी होती है वह बहुत उचे जगह तक जाते हैं और यदि उनकी संगत गंदी हो गई तो तुरंत जुआ खिलना सराब पिना ऐसे चीजे जो समाज के point of view से समाज के regarding से सही नहीं है वह सब कृत्य उनके द्वारा किया जाता है यह सब उनके अंदर दोश है टीनेजर्स कैसे होते हैं चाल गती उनकी तेज होती है चंचलताएं होती हैं उचे, लंबे, सुन्दर यह सब उनके गुण होते हैं इन सब चीजों का सम्रिष्ण आपको दिखाई देगा मिथुन लगनों वालों के उपर में ठीक है चलिए, अब हम यह देखते हैं कि कौन से ऐसे ग्रह हैं जो मिथुन लगने के लिए कारक हैं और ऐसे कौन से ग्रह हैं जो अकारक हैं चलिए फिर आज का कारिक्रम प्रारंध करते हैं चलिए देखिए जो कुंडली तीन नंबर से चालू होती है उसे हम कहते हैं मिथून लगन की कुंडली क्यों? क्योंकि जो तीसरी राश्री होती हुआ मिथून कहलाती है ठीक है, तो जो भी कुंडली तीन नमबर से चालू होगी उसे हम क्या बोलेंगे मिठून लगन की कुंडली अच्छा, इसमें भी दो अलग-अलग चीजे है, थोड़ा सा समझेगा एक होता है मिठून लगन एक होता है मिठून राशी देखे, मिथुन लगन और मिथुन राशी के बीच में basic difference कहा है, मैं आपको यह बताता हूँ जब कुंडली तिन नमबर से चालू होगी तो वह मिथुन लगन की कुंडली कहलाएगी है हमेशा और कुंडली चाहे किसी भी नमबर से चालू हो एक से हो, पात से हो, दस से हो मैं मान लेता हूँ दो मिनट ले कि किसी भी भाई यह कुंडली साथ नमबर से चालू होगी तो साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, एक, दो, तिन तिन नमबर यहाँ पर लिखा हुआ आएगा यदि वहाँ पर चंद्रदेव बैठेंगे तो हम उसे राशी कहते हैं चंद्रदेव जहाँ बैठते हैं वहाँ उसे हम क्या कहते हैं राशी ठीक है, तो यदि यहाँ पर तीन नमबर लिखा है और चंद्रदेव यहाँ पर बैठ गया यह कुंडली कितने नंबर से चले हैं तो हम क्या बोलेंगे तीन नंबर मतलब मितोल यह जातक मितोल लगनक का जातक है अब यह दिचंद्रद इसमेंXT जोगरह कहीं न कहीं पर बैठेंगे यह दिशन्द्रद्यों माल लो पांच नंबर में आके बैठ गए तो पांच नंबर के सामने क्या लिखा हुआ है सी है तो हम बोलेंगे जातक मिथून लगनक है लेकिन उसकी राशी सी है 2 मिनट के मानन लेता हूँ हो कि चंद्रद्यों यहां पर आके बैठ गए जहां सा नंबर लिखा है तो साथ नमबर मतलब क्या होता है तुला तो हम क्या बोलेंगे जातक जो है वह मिथून लगनक है लेकिन उसकी राशी क्या है तुला राशी ठीक है दो मिनट के लिए माल लेता हूं कुंडली तीन नमबर से ही चालू ही लेकिन चंद्रद्यों यहाँ पर आके बैड़ गए ज लेकिन इसकी राशी क्या है बारा बारा मतलब मीन ठीक है हम बोलेंगे है जातक मिथून लगन में पैदा हुआ और इसकी राशी क्या है मीन है ठीक है लगन और राशी कैसे आइडेंटिफाई किया जाता है यह समझ में आ गया चलिए आगे बढ़ते हैं देखिए सबसे पह पहले कारक हो गए क्यों लगने जो होता है वह हमेशा हमेशा कारक ही होता है नमबर एक नमबर दो बुद्ध देव को जो दूसरा इस्थान मिला है छे नमबर मतलब होता है कन्या राश्ची और कन्या राश्ची के भिमालिक कौन है बुद्ध देव ही है ठीक है तो बुद्ध बुद्ध देव को एक तो लगन का इस्थान मिला है, तन का इस्थान, दूसरा छटवाई, छै नंबर कहा लिखा है, चौथे भाव में, चौथा भाव किस चीज का भाव होता है, सुख का भाव होता है, ठीक है, तो सुख के भी मालिक बुद्ध देव हैं और तन के भी मालिक दोनों के दोनों केंद्र का घर मिला हुआ है बुद्ध देव को, बहुत ही अच्छे इस्तिती है तो बुद्ध देव सबसे पहले इसमें क्या हो गए? कारक हो गए ठीक है? चलिए अब हम आज आते हैं अगले भाव में एक नंबर भाव के बाद दो नंबर भाव दो नंबर भाव में कितना लिखा है? चार नंबर चार नंबर मतलब करकराशी करकराशी के स्वामी कौन होते है? चंद्र देव चंद्र और बुद्ध नैसरगी गरूप से मित्र नहीं है ठीक है? तो चंद्र देव को हम कहां ले लेंगे? अकारक में देखिए हम जब मेश्ट लगने के विशाय में बात कर रहे थे तो हम एक बात किये थे कि यह जो सातवा घर है या आठवे से बारवा है देखिए यह जो समझे थोड़ा सा यह जो कुंडली है इसमें जो बारवा भाव होता है और इस कुंडली में आयू को हम देखते हैं एस्टम भाव से एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ यह जो भाव है जहां दस नमबर लिखा हुआ है यह कुंडली का आठवा भाव है आठवा भाव किस चीज का भाव है? आयू का भाव है ठीक है? तो अब यहां से दी मैं बारवा गिनूँ यहां से एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ आठ नौ दस ग्यारा बारा इस से बारवा यह हुआ जिस प्रकार से लगन से बारवा लगन का भाव है उसी प्रकार से आठवे से बारवा इस आयू का भाव होगा इसलिए यह मृत्यू का भी घर है यह आयू है और यह आयू से बारवा भाव है तो यह आयू के विया को दिखाता है तो यह कौन सब भाव हो गया? मृत्यू का भाव हो गया, नमबर एक नमबर दो, आठवे से आठवा भी आयू का भाव होता है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ यह आठवे से आठवा है यह भी आयू का भाव है और इस से बारवा भाव यह है एक दो तीन चार पाँच छह साथ आठ नो दस ग्यारा बारा यह इस दूसरा यह आयू का भाव है और यह आयू का भाव है और इस आयू के भाव से यह बारवा है तो यह भी मृत्यू का भाव ह तो यह यदि लगनेश काती मित्र नहीं है, तो हम उसे हमेशा अकारक में ही लेंगे, सब्तम भाव और दूसरा भाव, यह दो ऐसा जगह है, यदि वहां के स्वामी ग्रह, यहां जो भी राशी आई है, यदि इसके स्वामी ग्रह लगनेश के नय सरगी कती मित्र नहीं है, तो या लगनेश का अती मित्र नहीं हुआ तो चलिए आगे बढ़ते हैं तीसरा भाव पराकरम का भाव है अतरिक्त महनत का भाव है उपच्याई स्थान है लगनेश के अती मित्र भी नहीं है 5 नंबर मतलब हो गया सिंरासी के स्वामी होते है सूर्य देव ठीक है शूर्य देव लगनेश के अति मित्र भी नहीं है तो इन चारों एंगल के कोर्डिंग सूर्य देव क्या हुए अकारक हुए ठीक है चलिए इस भौक यूपर हम पहले से बात कर चुके थे तीन और छे दोनों बुद्ध देव की ही राशी है एक है मिथुन राशी एक है कन्या राशी फिर हम आजाते हैं यहां पर यहां कितना नंबर लिखा है साथ नंबर साथ नंबर मतलब कौन सी राशी हो गई तुला राशी तुला राशी के स्वामी गरह कौन होते हैं शुक्र देव शुक्र और बुद्ध लगनेश बुद्ध और शुक्र दोनों के दोनों आपस में नैसरगी अतिमित्र हैं शुक्र चारेत यह तो उनके गुरू है ठीक है तो ये दोनों के दोनों आपस में अतिमित्र हो गा है इसलिए शुक्रद्यो कारक हो गा है नंबर दो जब भी त्रिकुन का घर मिलेगा मैं इसके पहले भी दोनों कारिक्रम में मेश और वृष्ट लगने के भी कारिक्रम में इस चीज क नंबर दो शुक्रद्यो लगनेश बुद्ध के अतिमित्र है इसलिए योगकारक अच्छा शुक्रद्यो को एक राशी जो है बारवे घर का मिला हुआ है छै आठ और बारा यह तीन भाव त्रिक भाव कहलाते हैं जिसे अच्छा नहीं माना जाता लेकिन चुकि शुक्रद देव को एक भाव त्रिकोन का मिला हुआ है इसलिए इन्हें द्वाद सेश होने का दोश नहीं लगेगा ठीक है तो शुक्रद्यो क्या होगा यहां पर योगकारक हो गया है चलिए आगे बढ़ते हैं यहां पर आगया है छटवे भाव में क्या लिखा है आठ नंबर आठ इक राशी मतलब मंगल देव मंगल और बुद्ध दोनों नए सरगी का आपस में मित्र नहीं है इसलिए अकारक हो गया पहला चीज दूसरा चीज च्छाए आठ और बारा के स्वामी योगकारक नहीं होते हैं दूसरा चीज मंगल देव को एक गंदक भाव मिला नंबर तीन मंगल देव के एक और राशी है जो मेश राशी है सबसे पहली राशी तो देखिए मंगल देव यह जो वरिष राशी है यह भी उपचाय स्थान में 3,6 और 11 को उपचाय कहते हैं उपचाय स्थान को भी अच्छा स्थान नहीं माना जाता है ठीक है तो छटवे भाव के स्व तो हम मंगल देव को कहां ले लेते हैं? अकारक वाली इस्थिति में ले लेते हैं, ठीक है? चलिए, अब हम आज आते हैं यहाँ पर, सात्वा भाव, सात्वा भाव है, गूरू देव का भाव, विरियशपती देव का भाव, नम्बर एक बुद्ध देव इन्हें केंद्र का हृदि एए देखिए थोड़ा सा टेकनिकाल हो रहा है थोड़ा सा समझेगा मैं यहां पर एक योग के विशाय में आपको बताना चाहा रहो हम बूद्ध यहां पर बुद्ध देव जो है विर्यश्पति देव को दो केंद्र का घर दी है यह भी केंद्र का घर है और यह भी केंद्र का घर है नो नमबर मतलब धनूरासी इसके भी स्वामी विर्यश्पति देव है और बारा नंबर मतलब मीन राष्टी और इसके भी स्वामी विर्यश्पति देवी हैं विर्यश्पति देव को दो केंदर का घर मिला है ठीक है? अब है क्या? चुकि ये दोनों आपस में अतिमित्र नहीं है इसलिए यहां गुरू को जब दो केंदर का भाव मिला तो यहां एक गुरू की उपर दोश लागू हो गया क्या दोश? केंदरा धी पती दोश अपोजिट गुरूप के वेक्ति को अपोजिट गुरूप के ग्रह को विरुद समू के ग्रह को केंद्र का दो इस्थान मिल जाना इसलिए गुरु को यहाँ पर एक दोस लग गया क्या दोस लगा केंद्रा धी पती दोस केंद्र में एक से अधिक एक से अधिक भाव मिला गुरु को तो गुरु को यहाँ पर केंद्रा धी पती दोश लग गया, नमबर दो जो साथवा भाव होता है, वह मारक इस्थान भी होता है, इसलिए गुरु जो है, वह अकारक में आएंगे, अब हम आ जाते हैं, अगले भाव में, साथ के बाद ये आठवा भाव, आठवे भाव में कौन सा नमबर लिखा है, दस नमबर, दस मतला मकर राशी, मकर राशी मतला सनी देव, मकर राशी के माली है, सनी देव, नमबर एक आठवा भाव मिला, इसलिए सनी देव यहां पर अकारक हो गए, नमबर दो, लगनेश के अती मित्र हैं, इसलिए कारक भी हो गए, आठवा भाव मिला, इसलिए अकारक हो गए, लेकि तूतह या सनी देव यहाँ पर कारक है या अकारक है ठीक है चलिए तो दूसरी रासी जो है उनकी कुम्भ रासी वह त्रिकून में है त्रिकून के स्वामी को चाहे दूसरा कोई सभी घर मिले वह हमेशा कारक ही होते हैं तो शनी देव एक तू लगनेश के अतिमित्र है पहला रिजन नंबर दो एक त्रीकूण का घर मिला दो कारण है पक्ष में और एक कारण विपक्ष में है कौन सा की आश्टम भाव के मालिक है तो दो चीज पक्ष में है तो फाइनली वह क्या हुए कारक हुए ठीक है तो शनी दियो को हम यहां पर कारक में ले लेते हैं यह हो गया फिर इस भाव को हम देख चुके है गुरू के साथ में या मंगल देवका है या शुक्र देवका है बाकि तीन भाव के विशाय में हम पहले से हिए बात कर चुके हैं इस कारिक्रम में तो इस प्रकार से बुद्ध, शुक्र, सनी, तीन ऐसे ग्रह हैं, जो कारक हैं, चंद्र, सुर्य, मंगल, गुरु, चार ऐसे ग्रह हैं, जो अकारक हैं, ठीक है, हाला कि गुरु काफी हक तक, एक दू ऐसी परिस्थितियां होती हैं, यह दि उच्च के हो जाएं, स्वर आसिस् करूँगा, चलिए ठीक है, फिर आज के कारिक्रम को हम यहीं पर समाप्त करते हैं, अब समय है, टीफ आप देगा, देखिए, जो मिथुन लगन के लोग होते हैं, उनके लिए बुद्धुवार का दिन बहुत ही सूब होता है, और बुद्धुवार के दिन, के स्वामी है गनेश जी, ठीक है, आप हर बुद्धुवार को कम से कम हपते में एक दिन, सातु दिन जाएं तब तो बहुत ही अच्छी बात है, कहीं कोई डाउट वाला विशा ही नहीं है, लेकिन कम से कम एक दिन बुद्धुवार को आप गनेश मंदिर जाएं, गनेश जी के दर्शन नवस्य करें, मंदिर जाने में सुईधा होती है, ओफिस का दुकान का थोड़ा सा दबाव होगा आपके उपर, तो घर में ही ओम, गंग, गनपते नामा कापकम्स का मेकमाला रोज जाप कर लें, यहां जो मिथुन लगनवाले लोग हैं, उनके लिए बहुत ही फायदेमन बहुत ही जबर्दस्तूपा है, ठीक है, चलिए फिर आज के कारिक्रम को यहीं पर समाप्त करते हैं, आने वाले कारिक्रम में फिर हम जो चौंथा लगना है हमारा करक लगना, जिसके स्वामी चंद्रदे होते हैं, उस विशाय के उपर मैं फिर एक आपके समने वीडियो ब